सब्चेट जी के स्टांडर फ्री लेशन 40, लेशन 41, एंड लेशन 42, 40 से 42 तब के लेशन आजब पढ़ेंगे, बहुत ही छोटे छोटे हैं, तो हमारे वाल वीडियो भी कवर्ड हो जाएगे, ओके स्टुरेंट्स, तो लेशन नमर 40 इस माइट पावर, लेशन 40 में क्या है, माइट आवर, यहाँ पे एक छोटा सा मैंसे दिया गया है, ए, complete the circles by filling in the correct numbers, यहाँ पे जो यह circle है, को मैंना ओरड़ी फिल कर दिया है, तो इसे हमें complete करना था, जैसे यहाँ पे, क्या है plus का sign है, यहाँ minus है, और यहाँ पे, multiplication, you can see, here sign is plus, here is minus, and here is multiplication, So, you know, 4 plus 3, 7, 4 plus 6, 10, 4 plus 7, 11, 4 plus 3, 7, इसी तरह से हमने यहाँ आगे पुराल यह है, 4 plus 3, 7, 4 plus 6, 10, 4 plus 7, 11, 4 plus 1, 5, 4 plus 2, 6, 4 plus 4, 8, 4 plus 8, 12, and 4 plus 5, 9, उसी तरह से हमें, यहाँ प्लस 4, 10, 7 plus 4, 11, 1 plus 4, 5, 2 plus 4, 6, 4 plus 4, 8, 8 plus 4, 12, and last one, 5 plus 4, 9, उसी तरह से हमें, उसी तरह से हमें, यहाँ तरह से हमें, माइनस का साइन दिखाया है, यहाँ तरह से हमें, हमें यहाँ तरह से हमें, 4 minus 4, 0, 4 minus 4, 0, 4 minus 4, 0, 12 minus 4, 8, then 10 minus 4, 16, 6 minus 4, 2, 8 minus 4, 4, 13 minus 4, 9, 25 minus 4, 21, and 16 minus 4, 12. मैं से पुरा का पुरा, simply, माइन पाउट जो है, एक छोटासा गेम है, मैंने आपको यहाँ के प्लस और माइनस के गोव एक्जामपर बिता दिया, इसी तरह से हमें, पूरे यहाँ माइनस करके सर्कल कर लिया, यहाँ में हमें टेबल ही होना है, 4 का, प्लस माइनस का, का, मुठिप्लाई का, sorry, मुठिप्लाइ का साइल है, तो यहाँ में टेबल होना है, और आप सबीको 4 का टेबल काता है, 4 बंजा 4, 4, 2, 1, 4, 3, 12, 4, 4, 4, 16, 4, 5, 20, 4, 6, 24, 4, 7,5, 28, तो यहां पे क्या है? पहले हमें एक प्लस, फिर माइनस और लास में पुटिप्लाइब, यह तीनों देखें. 4 मंजा 4, 4 तो देखें, 4 तीज आ 2, 4, 4 तो देखें, 4, 4, 6, 4, 4, 6, 4, 5, 4, 5, 5, 4, 6, 4, 6, 4, 7, 4, 6, 4, 7, 4, 8, 4, 8, 4, 8, 8, 8, 8. जो फर्स था सर्कल, रो, प्लस, मैटास, हैंड मल्लिप्लिकेशन, यहां पे नम्हारा कम्पीट हुआ है, ओके, आप यहां में question number भी, fill in the blanks, boxes, with the numbers, so that the sum of each row and column was 360, यहां पे जो blanks के वो कैसे बढ़ने हैं, कि हर रो का जो total है, वो 69 चलिए है, इस तरह से 15 और ऐसे में, horizontal का vertical, दोनों तरब से 16, 16 and 16, so यहां पे रोएं था, 4 और 4 था, तो 16 बनाने के हमें जो numbers missing थे, क्या होएं, प्लस होगा हैं हां पे, 4 प्लस 4, 8, 4 प्लस 8, 12, 12 प्लस 4, 16, 4 प्लस 8, प्लस 4, 4, 8 and 4, so 16, जो तरह से 16, इसी तरह से 3 प्लस 6 प्लस 7, इकोल तो 16, यह 3 आसा है, तो जो missing number था, 6 और 7 को हमें प्लस किया, तो कितना होता है, 6 प्लस 7, देखिया, इस तरह से आप प्लस करेंगे, तो 6 and 6, 12 and 1, 13, 6 प्लस 7 कितना हो गया, 13, 7 में 16 हो गया, 6 प्लस 6, 12 and plus 1, एक्स्रा 1 में, तो 13 हो गया, 13, 1, अब 13 को हमें 16 तक लेके जाना है, तो 3 numbers missing है, हमें यह 3 लेके हैं, ठीक है, so 13 plus 3 equal to 16, अबर answer is 16, ओके, यहां क्या है, 9 plus 2 plus 5, जो missing number थे, वो प्लस क्या लिखनी है, तो 16 करने के हमें, हमें 2 over 5, 9 to 11 plus 5, 16, ओके, इसी तरह से हम सीदा की चोड़ लेंगे, 4 plus 3 plus 9, 8 plus 6 plus 2 equal to 16, and 4 plus 7 plus 5 equal to 16, इस तरह से यह vertical और horizontal बन तरह से, 16 तो तरह है, so, here question number D is also over, now, the question number C is complete the pattern by feeling in the next box, आब students, आब यहां में, you can see the circle over here, after circle, there is a sign, then circle, So you know circle then triangle. So here is circle. So यहां पर क्या हो जाएगा तो यहां पर आए अस्ट राइकल. Triangle दिना फिर से circle, फिर से triangle. इसी तरह से यहां पर बनाए. You can see circle triangle then circle triangle, circle triangle and circle. यहां पर क्या है? One full circle, one half circle. Okay? So circle then up, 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 up and up. Okay? So students, see how many our lesson number 14. पुरा हुआ? This is over. And now lesson number 41. Before that, I am going to clean this bowl. अब लेस्ट नुम्मर फुर्टिवन इस शेव एंविर्मेंट इस शेव एंविर्मेंट इस शेव एंविर्मेंट के बारे में हमें गोसिस करने चीए अपने एंविर्मेंट को सेव करने की अपने अच्छी तरह से अगर हमें रहना है जीना है तो यहां पे कुछ सेटमेंट के बारे में हैं और सही है यह तो अब हमें वो पताने हैं number one is trees help in controlling soil erosion that is true जो पेड़ है वो क्या धर्ती का जो कटा होता है ना उसको बहने में हमें मदद करते soil erosion मतलब क्या होता है बर्सार पानी अगेर से जो बहती का बहा होता है ना वो रोग लेते हैं जो हमारे पेड़ हैं तो यह जो हमारा question 32 now as it is easily portable we should use plastic bags and other plastic items क्या हमारे समान लाने ले जाने में जो easiest है वो है polyphen जो हमारे plastic bags रोती है तो क्या हो हमें वतलब यूज करने चाहिए यहां पर यह यह दिया गया है and other plastic items और other plastic items हमें use करने चाहिए as it is easily portable समान लाने ले जाने के लिए portable जो मतलब जो word है हमें तो वो यह है कि समान लाने ले जाने के लिए हम लोग जो plastic bags का use करते है और other plastic items easy होती है तो वो सही है मतलब environment के लिए वो सही है no students that is false plastic bags थाम में use नहीं करना चाहिए excessive sound of vehicle and its horn disturb our environment is true जो अधिर sound होता है ना हमारे vehicle अगेरे का तो वो हमारे environment को disturb करता है सही बात तो answer is true our forts and factory garbage which we dump in our surroundings make our environment neat and clean क्या जो हमारे घर के और factory के जो garbage जो कच्छा होगेरा होता है वो हम अपने आसपास रहते हैं तो क्या हो environment के लिए saaf कर रहता है उससे मतलब environment recover and environment neat and clean क्या हो हमारे environment को neat and clean करता है no students that is false the plants and tree have to control air pollution जो हमारे प्रेड और पौधे हो हमारे जो air pollution होता है हवा में जो बंदिनी pollution होती है उसे control करता है that is true a plastic bag is degradable that is false now in our country collection of rain water and its uses are not necessary false that is necessary and we are not necessary as we have shortage of soil and land क्या हमारे देश में plantation of trees मतलब प्रेड पौधे का जो प्रेड हम उडाते है वो जब्री नहीं है as a shortage of soil and land that is false okay so you can see your all answer number one true number two false number three true number four false number five true number six false number seven is false eight is true and last one is false okay before we start lesson number forty-two just give me a second so students now lesson number forty-two कान बने गा करून पती कान बने गा करून कती यहां पे अब करून कती बने जा रहे है हम लोग now lock the correct option यहां पे क्या है lock the correct option जो correct option है उसे हमें लोग करना है because हमारा जो यह quiz है वो कान बने गा करून कती okay this is a like quiz this is like a quiz हम question पुछे क्या option लें का आपको answers दे रहे है now the international literacy day is observed on September 8, November 28, May 2 and September 23 answer is September 8 वन का जो answer है को है A वनका answer A है number 2 who is the author of Manas का huns Manas का huns जो पुस्तिका है उसका author कौन है उसके लेखा कौन है और वहां पे हमें जो खुश्मान सिंग प्रेंचन जैशंकर प्रशाद और अम्रितलाल ना तो answer हमारा D में है अम्रितलाल ना number 2 answer is D number 3 who is the author of the epic mehdoot epic means काव्या जो मेंदूत महा काव्या है उसके जो लेखा है वो कौन है विशंकलत वालमिकी कालिदास और बान घट विशंकलत वालमिकी कालिदास बान घट answer is C इसमें लिखिये मैं तूदू मैं तूदू लिखिये है कारिदाज जी है आंसर इस C, कारिदाज जी है जो उनने में तूदू दिखाई और जी नी दिखाई मैं कारिदाज जी बोल रही हूँ ओके? So question number four which is the following is observed as sports day every year 22nd April 29th August 26th July or last one is 2nd October answer is 29th August B four number B five which of the following is not a dance form Kerala? Kerala का जो dance form in में से कुंसा नहीं है काथा कली मोहिन यंटं अतान्थाले और यक्षा कना so answer is यक्षा कना वहांगा डंसमा नहीं है so D option number D is your right answer 6th number who among the following wrote glimpses of world's history मात्मा गादी जवार्ला नहरू राजंद्र प्रशाद और last है भानिक राज अना so answer is जवार्ला नहरू option number B which option answer is option B okay 1st A 2nd D 3rd C 4th P 5th D and last one is B okay students you can see the screen also first of all our discussion activity so students today we have completed lesson number 14 41 and 42 you can see all the lessons over here what I have written over here write it in non-book you have to write this in your non-book also you can see all the instructions okay so here our chapter 42 is also over and second 7 is finished if you have any query you can call till then bye and thank you